राधे राधे मित्रों, साल 2020 कैसा रहने वाला है मकर राशि वालों के लिए, यही जानकारी हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मकर राशि वालों को इस साल शनि के गोचर और साढ़े साती के दूसरे चरण का प्रभाव होने के कारण मानसिक परेशानियों के साथ ही साथ खर्चे भी बढ़े रहेंगे। साल की शुरुआत में केतु के बारहवें भाव में गोचर करने से व्यर्थ की यात्राएं भी होती रहेंगी और अधिक खर्चों का दबाव भी बना रहेगा। इस गोचर से विदेश यात्राएं भी शुरू हो जाएंगी और उन पर भी धन का खर्च होगा। मई के अंत में शनि और गुरु दोनों के वक्री होने से आपके जीवन का संघर्ष और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। परिवार वालों के साथ अनबन बनी रहेगी। गुरु और शनि का प्रभाव आपके सप्तम भाव में भी रहने से वैवाहिक जीवन में जीवन साथी के साथ कुछ अनबन आपकी हो सकती है। साल के मध्य में कोई भी नया कार्य या नौकरी का बदलाव गलती से भी ना करें। इस समय बिना किसी बात के वाद विवाद भी आपका किसी के साथ हो सकता है और कोशिश करें कि इस समय कोई भी इन्वेस्टमेंट ना करें। कर्ज का लेन देन भी बिल्कुल अवॉइड करें। आर्थिक क्षेत्र में उतार चढ़ाव बना रहेगा। छात्रों को भी अच्छी सफलता के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तभी प्रतियोगिता परीक्षा में मनचाहा परिणाम आपको हासिल होगा। सितंबर के बाद हालत सामान्य होगी। आध्यात्मिकता की तरफ आपका पूरा झुकाव बना रहेगा, तभी आपको मानसिक शांति मिलेगी। सेहत का खासतौर पर ध्यान रखिए। मानसिक तनाव के साथ अपने पैरों व टांगों का भी ध्यान रखें, दर्द बना रह सकता है। तो अब हम शुरू करते हैं मकर राशि का 2020 का प्रेडिक्शन करियर के लिए। दोस्तों, मकर राशि वालों के व्यवसाय में इस साल उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। साढ़े साती की वजह से पहले से ही कार्य में अधिक मेहनत करने के कारण आप कुछ मायूस सा अनुभव करेंगे। आपकी राशि का स्वामी भी आपकी राशि में गोचर करने से आर्थिक स्थिति में चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस साल कार्य को लेकर के देश विदेश की यात्राएं भी होंगी, जिस वजह से आप काफी व्यस्त रहेंगे। बहुत कठिन परिश्रम के कारण किसी विदेशी कंपनी से आपको प्रोजेक्ट भी मिल सकता है। साल के मध्य में कार्य में अधिक रुचि रहेगी, जिसमें आगे चलकर उचित रिजल्ट भी आपको मिलेगा। नए कार्य के लिए अभी कोई कोशिश ना करें तो बेहतर होगा। पार्टनर के सहयोग से कार्य में मदद मिलेगी। कागजों और चेक पर साइन करने से पहले उसे अच्छी तरह से देख लें, तभी कोई डिसीजन लें। नौकरी कर रहे लोगों को साल की शुरुआत में सीनियर्स की नजरों में आने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। यही समय होगा जब आप कुछ कर दिखाने के लिए सक्षम होंगे, क्योंकि मई से अगस्त के महीने में आप अपने कार्य को लेकर के थोड़े से भ्रमित हो सकते हैं।
सितंबर से आपके लिए समय लाभकारी होगा। आप अपने कार्य को नई ऊर्जा के साथ, नए जोश के साथ वापस से शुरू कर सकते हैं और सफलता आपको जरूर मिलेगी। नई नौकरी के लिए भी अगस्त के बाद का समय बेहतर है और इस वर्ष इंजीनियरिंग, मार्केटिंग, अध्यापन, विज्ञापन, कलाकारी और कॉस्मेटिक के क्षेत्र में काम करने वालों को काफी अच्छी सफलता मिलने वाली है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं मकर राशि का साल 2020 में कैसा रहने वाला है आर्थिक जीवन। मकर राशि वालों की इस साल आर्थिक स्थिति में बहुत उतार चढ़ाव होगा। आपको आपके खर्चों पर नियंत्रण रखने की बहुत जरूरत है। पारिवारिक जिम्मेदारियों के कारण भी खर्च होते रहेंगे और यात्राओं और भाई बहन पर भी खर्च के योग बन रहे हैं। मार्च के महीने में पैतृक संपत्ति को लेकर जो वाद विवाद था वो सुलझ करके आपके हिस्से में आएगा। अप्रैल के महीने में आपका वेतन बढ़ सकता है, जिससे आर्थिक स्थिति कुछ बेहतर होगी और आपके अब तक के जो भी धन से जुड़े हुए काम रुके हुए थे वो अब पूरे होंगे। मई के महीने में आर्थिक रूप से कोई नुकसान हो सकता है। कोई कर्ज भी एक बार चुकाने के बाद दोबारा लेने की जरूरत पड़ सकती है। जमीन और घर के ऊपर निवेश करने के लिए ये साल मई से पहले और अगस्त के बाद का बेहतर होगा। इसके पश्चात करने पर आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस समय में आपका किसी वाहन के ऊपर भी खर्च हो सकता है और नए वाहन के बारे में सितंबर के बाद ही सोचिए। शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए समय काफी अच्छा है और पहले से भी अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो उसमें आपको फायदा मिलेगा। बच्चों के भविष्य के लिए भी कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं और अंत में हो सकता है माता-पिता के साथ धार्मिक यात्रा और चैरिटी में भी आप धन खर्च करें। तो चलिए अब देखते हैं मकर राशि वालों का साल 2020 में कैसा होगा शिक्षा के क्षेत्र में। दोस्तों, मकर राशि वाले लोगों को इस साल शिक्षा के क्षेत्र में सफलता हासिल करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। साल की शुरुआत बेहतर होगी, बस मानसिक स्थिति को कंट्रोल करने की जरूरत होगी। किसी महिला मित्र से संभल कर दोस्ती करें, नहीं तो व्यर्थ के खर्चों के साथ जंजाल में फंस सकते हैं, जिस वजह से आपका पढ़ाई में मन भी नहीं लगेगा और नाम भी खराब होगा। मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की शिक्षा लेने वालों के लिए समय अनुकूल रहने वाला है। विदेश जाने की सोच रहे हैं तो सितंबर से पहले पूरी कोशिश लगा दें, कामयाबी जरूर मिलेगी। किसी दोस्त की दोस्ती में इतना ना डूब जाइएगा कि इमोशनल होकर के आप अपनी पढ़ाई को साइड में कर दें, नहीं तो बेमतलब आपका पैसा भी खर्च होगा और समय भी बर्बाद होगा। माता पिता का सहयोग बना रहेगा, जिसमें आपको उनकी किसी बात को इनकार नहीं करना है, न जिद में आकर कोई भी फैसला अकेले लेना है। आपको ये जीवन आपका अकेले का नहीं है, आपको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए और जो भी आपके सपने हैं उनको आपको इस साल साकार करना है। अपना समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, इस बात का भी ध्यान रखिए।
तो अब हम देखते हैं मकर राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा होगा साल 2020 में। दोस्तों, आपका इस साल परिवार के साथ मेलजोल बना रहेगा, बस साल के मध्य में कुछ खटास आएगी, बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप अपने परिवार वालों की धन की जरूरत को पूरा करेंगे, जिससे आपस में एकजुटता आएगी। जहां आपने अपना हाथ थोड़ा खींचा, वहां परिवार वाले भी बातचीत में कमी कर देंगे। मार्च माह में घर में किसी उत्सव के कारण आप बहुत व्यस्त रहने वाले हैं और परिवार को एकजुट बांधने की आपकी कोशिश कामयाब होगी। मई के बाद किसी पुरानी आपसी अनबन के फिर से शुरू होने के संकेत हैं, जिसमें आपकी मानसिक परेशानी बढ़ जाएगी और आप काफी अकेलापन महसूस करेंगे। जमीन से जुड़ा हुआ अगर कोई विवाद है तो उसमें आपके माता-पिता का आपके साथ सहयोग बना रहेगा। अगस्त के बाद किसी नए मेहमान के घर आने से घर में खुशियों का माहौल बनेगा। माता-पिता को धार्मिक यात्रा पर ले जाएं, जिससे आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त होगा। सितंबर के बाद भाई बहनों के साथ आपका रिश्ता बहुत मधुर रहने वाला है। अभी तक अगर कोई खटास थी भी तो वो भी दूर हो जाएगी। किसी बाहरी महिला के कारण घर में महिलाओं में आपस में मतभेद हो सकता है। साल के अंत में माता-पिता के सहयोग से आर्थिक लाभ भी आपको मिलेगा। अब हम देखते हैं मकर राशि वालों का साल 2020 में वैवाहिक जीवन और संतान पक्ष कैसा रहने वाला है। दोस्तों, साल की शुरुआत तो बेहतर होगी। धार्मिक यात्रा में जाने से आप एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिता पाएंगे। इस समय आपकी मानसिक स्थिति को आपका साथी समझेगा और आप एक दूसरे से काफी करीब होंगे। लेकिन मई से सब उल्टा हो जाएगा। एक दूसरे के साथ किसी गलतफहमी के कारण आपसी मतभेद शुरू हो जाएंगे और बिना बात के पुरानी बातों पर एक दूसरे को आप ताना मारते रहेंगे। ये समय बहुत नाजुक बीतने वाला है और आप अपने रिश्ते को इस दौरान बिल्कुल संभाल कर रखिए, समझदारी से काम लीजिए, वरना काफी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। सितंबर के बाद वक्री ग्रहों का प्रभाव खत्म होने से आपसी संबंधों में जो खटास थी वो दूर होने लगेगी। आप दोनों एक दूसरे को समझने से एक दूसरे के करीब आएंगे और जीवन साथी को नई उपलब्धि मिलने से घर में खुशी का माहौल बना रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में भी वो आपकी मदद करेगा। बच्चों के साथ कहीं बाहर घूमने का प्लान करेंगे। बच्चों की तरफ से साल मिला जुला आपका रहेगा। मार्च से किसी खेल में उनको नए अवसर मिलने से आपको भी प्रसन्नता होगी, पर खर्च भी अधिक होने से आपके दूसरे खर्चों में फर्क आएगा। पढ़ाई में जो नया विषय चाहते थे या किसी कॉलेज के बदलाव या बाहर जाकर पढ़ने के बारे में सोच रहे थे, वो भी आराम से हो जाएगा।
अब हम देखते हैं मकर राशि वालों का साल 2020 में लव लाइफ कैसी रहने वाली है। दोस्तों, मकर राशि वालों के लिए साल की शुरुआत रोमांच से भरी हुई होगी। आपका साथी आपकी उम्मीद पर खरा उतरेगा और आपको उनके लिए कोई सरप्राइज भी प्लान करना चाहिए। मार्च के महीने में कोई नया साथी ऑनलाइन के जरिए आपके जीवन में आ सकता है, जो पहले तो दोस्त बनकर रहेगा, फिर आप दोनों को पता ही नहीं चलेगा कि आप दोनों कब इतने नजदीक आ गए। आपका प्रेमी आपके कार्य को लेकर कुछ परेशान हो सकता है। आपको उनके कार्य में उनकी आर्थिक और मानसिक दोनों तरीके से मदद करनी चाहिए। आप भी अपने साथी को कोई अच्छा गिफ्ट दे सकते हैं, जिससे आप दोनों के बीच आपसी प्रेम बढ़ेगा। अगस्त के बाद अगर आप दोनों किसी लंबी यात्रा पर जा रहे हैं तो बहुत ही सावधानी से जाएं। कोई घटना होने से दोनों को परेशानी हो सकती है। सितंबर से नवंबर के बीच किसी तीसरे के आने से गलतफहमियां भी बढ़ सकती हैं और इस दौरान आपको आपके साथी के साथ बहुत सामंजस्य बना के रखना है। साल के अंत में आपको आपके कार्यक्षेत्र में किसी से प्रेम हो सकता है, अगर अभी तक आपका कोई पार्टनर नहीं है तो, जिसका परिणाम सकारात्मक आपको आएगा। आखिरी महीनों के आसपास आपका प्रेम विवाह भी हो सकता है। अब हम देखते हैं मकर राशि वालों का साल 2020 में कैसा रहने वाला है स्वास्थ्य। दोस्तों, साल की शुरुआत किसी मानसिक परेशानी के साथ होने के कारण आप मेंटल स्ट्रेस महसूस करेंगे। इसका प्रभाव आपके काम पर भी पड़ेगा और साढ़े साती के कारण घुटन महसूस होगी, जो मई के बाद और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। आप काम को काम की तरह न लेकर टारगेट की तरह करते हैं, जिससे काम में दिन रात एक करके आप अपनी सेहत भी खराब कर लेते हैं। आपको समझना चाहिए कि काम के साथ आराम भी जरूरी है। किसी तरह की त्वचा से संबंधित परेशानी है तो लापरवाही बिल्कुल न करें, समय से इलाज करवा लें। साल के अंत में पैरों और कमर में दर्द के कारण खुद को आप बहुत कमजोर महसूस करेंगे। अपने खान पान के साथ आराम भी जरूरी है और मनोरंजन को भी अपने जीवन में स्थान दें, जिससे तनाव में कमी आएगी। साल के मध्य में यात्राओं के दबाव से भी थकावट होगी और बार-बार एक ही काम के लिए आना जाना पड़ सकता है। आपको जिस काम के लिए भेजा जाएगा उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आपको कामयाबी मिल सकती है। बाहर जाकर बाहरी भोजन की अधिकता के कारण पेट संबंधी विकार भी आपको हो सकते हैं। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आप थोड़ा संभल कर रहिए, मेंटल स्ट्रेस को कम करिए। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।